Welcome to educate software. आज हम बात कर रहे हैं जिस टॉपिक के बारे में, वो है लेबर वेलफेयर। ये labour welfare fund आपने सुना होगा नाम क्या है, और आपकी इस, हो सकता है कि सैलरी में से भी डिडक्ट होता हो। ये जो डिडक्शन है वन रुपीज़ से थ्री हंड्रेड रुपीज़ तक डिडक्शन होती है। ये ये वेरी करती है स्टेट टू स्टेट। ओके, इसके कुछ बेनिफिट्स भी हैं और आप चाहे तो इसका बेनिफिट भी उठा सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि labour welfare fund होता क्या है। तो labour welfare fund जो है एक स्टैचुरी कंट्रीब्यूशन है जो कि स्टेट वाइज जो उनकी स्टेट अथॉरिटी है वो मैनेज करती है, जिसको हम कह सकते हैं labour welfare fund a statutory contributed fund manage by individual state authority. The contribution may differ with every state, यानी कि किसी एक स्टेट में अगर कंट्रीब्यूशन टू रुपीज़ है, किसी में टेन रुपीज़, किसी में थर्टी रुपीज़ और किसी में फिफ्टी रुपीज़ हो सकता है। पर सबका उद्देश्य एक ही होता है कि जो कि आप एम्प्लॉय हैं, जो लेबर है, उनकी वेलफेयर के लिए ही ये बनाया गया है। इसके क्या क्या बेनिफिट है और इसको, इसके बेनिफिट कैसे उठा सकते हैं, हम आगे जाके बात करेंगे। Labour welfare is an aid in the form of money necessity for those in need. Okay, अब ये कहाँ कहाँ एप्लीकेबल है, सबसे पहले हम ये बात करते हैं। अभी ये जो एप्लीकेबल है सिक्सटीन स्टेट में एप्लीकेबल है, जिसमें कि आते हैं आंध्र प्रदेश, चंडीगढ़, छत्तीसगढ़, दिल्ली, गोवा, गुजरात, हरियाणा, कर्नाटका, केरला, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, पंजाब, तमिलनाडु, तेलंगाना, वेस्ट बंगाल। ओके, इन्हीं स्टेट्स पे ही labour welfare fund applicable है, बाकी किसी स्टेट में labour welfare fund applicable नहीं है। ओके, अब हम बात करते हैं कि कंट्रीब्यूशन कितना आता है स्टेट वाइज। अगर हम कर्नाटक की बात करें तो इसमें एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन ट्वेंटी रुपीज़ और उससे जस्ट डबल एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन फोर्टी रुपीज़, यानी कि टोटल कंट्रीब्यूशन है सिक्सटी रुपीज़। और तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु के अंदर एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन टेन रुपीज़, एम्प्लॉय का twenty and total contribution thirty rupees है। तो ये आपकी स्टेट्स दी हैं, ये स्टेट टू स्टेट वेरी करते हैं एम्प्लॉय और एम्प्लॉय का contributions. Okay, Andhra Pradesh, Kerala, Maharashtra, Goa, Delhi, Punjab, Chandigarh, Haryana, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Gujarat, West Bengal, Telangana, Orissa. Okay, ये तो थी हमारी कंट्रीब्यूशन की बात, जो कि हमारी पेन स्लिप अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपकी पेन स्लिप में से ये डिडक्शन आपकी labour welfare fund की आपकी, अगर आप इस स्टेट में, इनमें से किसी स्टेट में आप जॉब करते हैं तो आपकी स्टेट के हिसाब से डिडक्शन आपकी सैलरी स्लिप में शो हो रही होगी। ओके, तो अब सिर्फ डिडक्शन के अलावा आपको क्या बेनिफिट आप उसका ले सकते हैं, हम आगे उसके चल के बात करेंगे। अगर आप एचआर हैं या अकाउंटेंट हैं तो आपको पता होना चाहिए कि इनकी रिटर्न कब कब जाती है। तो इसके लिए मैं आपके लिए टेबल लेके आया हूँ। तो ये टेबल के अंदर सबसे पहले कर्नाटका की बात करें, कर्नाटका के अंदर रिटर्न जो जाती है फॉर्म डी के शेप में जाती है, इसकी ड्यू डेट होती है फिफ्टीन जैन। इसी तरह सेकंड है आपका तमिलनाडु, और उसमें रिटर्न जो जाती है फॉर्म ए की शेप में, उसकी ड्यू डेट है थर्टी फर्स्ट ऑफ जैन। इसी तरह आपकी डिफरेंट डिफरेंट स्टेट की अलग अलग फॉर्म्स हैं, रिटर्न्स हैं और उनकी ड्यू डेट्स आपके सामने है। तो इस ड्यू डेट्स पे आपको अपनी रिटर्न फाइल करनी होती है। ओके, और इसके साथ ही जो आपका डिडक्शंस है वो भी वेरी करती है स्टेट टू स्टेट। किसी की स्टेट की मंथली है, किसी की हाफ ईयरली और किसी स्टेट की आपकी ईयरली डिडक्शंस है। ओके, अब इसकी हम बात करते हैं बेनिफिट्स के बारे में। बेनिफिट्स क्या क्या है? सबसे पहले बेनिफिट आता है मेडिकल। ये जो बेनिफिट्स है कॉमन बेनिफिट्स है जो कि लगभग हर स्टेट में कॉमन है। Medical facilities for workers and families, सबसे मेन जो बेनिफिट है लेबर वेलफेयर का, medical facilities for workers and families. ये मेडिकल की सुविधा आपको जिनको भी ज़रूरत है उसी लेबर क्लास को, उनको वो वर्कर्स को वो प्रोवाइड कराता है और उनकी फैमिली को भी। Transport facilities to the worker, जो ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटीज़ है वो भी वर्कर्स को वो प्रोवाइड करता है। स्टाइफन स्कीम फॉर चिल्ड्रन, अगर कोई बच्चा के लिए स्टाइफन की ज़रूरत है तो स्टाइफन भी उसको आप प्राप्त कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट बेनिफिट है skill up graduation and vocational education scheme. अगर अपने आपने अपनी स्किल बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए कोई आप कोर्स करना चाहते हैं तो उसमें भी आपकी सहायता करता है। ठीक है, housing facilities under this scheme offers, जैसे कि loan to individual workers, loan come interest पे लोन भी वे प्रदान करता है। ओके, उसमें आपको सहायता करता है। रीडिंग रूम्स एंड लाइब्रेरी में भी आपकी सहायता करता है। वोकेशनल ट्रेनिंग्स में भी आपकी सहायता करता है। आपको अगर कोई भी किसी भी प्रकार की इनमें से किसी बेनिफिट की सहायता चाहिए तो आप इनकी साइट में जाके आप उनका प्रोस्पेक्टस डाउनलोड कर सकते हैं। अगर नहीं अवेलेबल तो आप लोकल ऑफिस में जाके वहाँ से आप डिटेल ले सकते हैं कि इसमें क्या क्या बेनिफिट मैं उठा सकता हूँ। ओके, ये डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स के आपके वेब वेबसाइट्स है जहाँ से आप इसके बारे में आप पढ़ सकते हैं, रिव्यू कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि मुझे स्टेट वाइज कौन कौन से बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। जैसे कि ये महाराष्ट्र का है, इसी तरह आपका ये ये है आपका गोवा का, ये आपका है चंडीगढ़, ये आपका दिल्ली की वेबसाइट, ये है आपकी पंजाब और ये है आपका हरियाणा की वेबसाइट। आपने कुछ भी नहीं करना, आपने सबसे पहले आपने यहाँ पे न्यूज़ यूज़र में क्लिक करना है। न्यूज़ यूज़र के अंदर क्लिक करके आप अगर जहाँ भी आप जॉब करते हैं वहाँ पे आप क्लिक करेंगे। आप चूज़ करने के बाद आपको अपना नया ईमेल आईडी और पासवर्ड क्रिएट करेंगे। उसके बाद आप अपने जो भी आपकी स्कीम की के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आप उस स्कीम को अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो अभी तक आपने जो भी देखा होगा अपनी सैलरी स्लिप के अंदर आपने सिर्फ रिडक्शन देखी है, उसके बेनिफिट के बारे में आपको हो सकता है नहीं पता हो, तो आप चाहें तो इसका बेनिफिट मिल सकता है, पर इसकी एक लिमिटेशन होती है, जैसे कि फिफ्टीन थाउजेंड या एटीन थाउजेंड की लिमिट होती है, स्टेट टू स्टेट वेरी करती है। अगर आपकी पे स्केल हाई है तो आप उसको इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा। ओके, इसी तरह अगर आपको अपनी, अगर आप एचआर में है या अकाउंटेंट है और आपने रिटर्न फाइल करनी है तो आपको रिटर्न फाइल करने की बिल्कुल सिंपल तरीका है। आप इस साइड में जाके आपकी पहले सबसे पहले आपको कंपनी की डिटेल फिल करनी होगी, रजिस्टर करना होगा new as a new new registration के अंदर। जब फिल कर लेंगे उसके बाद अपनी रिटर्न आप फाइल कर सकते हैं। रिटर्न फाइल करने के लिए आपको नॉर्मली क्या क्या चीज़ें चाहिए होती है, आपको एम्प्लॉयज़ की डिटेल चाहिए, जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय की डिटेल है उनका नेम और फ़ोन नंबर और आधार मैंडेटरी कई बार होता है, आधार स्टेट वाइज कहीं मैंडेटरी है, कहीं स्टेट में मैंडेटरी नहीं है, तो आप उस हिसाब से आप ये तीन चीज़ें आप एक्सेल के अंदर अपलोड कर सकते हैं इकट्ठे एक साथ में। अगर कोई आपका एम्प्लॉय लेफ्ट कर गया तो उनकी डिटेल लानी है, और अगर न्यू ज्वाइनिंग है तो आप उनकी डिटेल डाल के आप सबमिट कर सकते हैं, तो आपका चालान जनरेट हो जाएगा। चालान जनरेट होते ही आप उसको उसकी पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद दो दिन के बाद ही आपको आपकी स्लिप आपकी जनरेट हो जाएगी, आप उसको डाउनलोड करके सेव कर सकते हैं। इसके अंदर कंप्लाइंस बिल्कुल सेम है। अगर आप कंप्लाइंस में डिले करेंगे तो आपको जैसे कि पी एफ ई एस आई के अंदर आपकी कंप्लाइंस के अंदर आपको पेनल्टी और इंटरेस्ट पे, पे करना पड़ता है। और सेम अगर इसके भी रिटर्न में अगर डिले होती है तो आपको इंटरेस्ट और पेनल्टी पे करनी पड़ेगी। तो आप ऑन टाइम अपने रिटर्न डेट्स के हिसाब से आप फाइल कीजिए सबकी, जिस स्टेट की भी आपकी स्टेट है, ये स्टेट टू स्टेट आपको जैसे मैंने बताया था कि अगर आपका एम्प्लॉय कर्नाटका का है, कर्नाटका में है तो कर्नाटका की रिटर्न फाइल करेंगे, तमिलनाडु है तो तमिलनाडु की, ये स्टेट टू स्टेट वेरी करेगी फॉर्म्स की रिटर्न्स। और आपको सभी इसी स्टेट्स के अंदर आपकी साइट्स में जाके आपको कंपनी कंपनी की रजिस्ट्रेशन करनी होगी।
ओके, फिर भी अगर आपको कहीं रजिस्ट्रेशन में कहीं दिक्कत आ रही है तो आप मुझे मैसेज कीजिए। मैं आपको वैसे तो कहीं ऐसी कोई डिटेलिंग बहुत ईजी है, आप ईजिली आप फाइल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कंपनी की डिटेलिंग ही पूछी गई है और कुछ भी नहीं है उसके अंदर। तो आपके पास अगर कंपनी की पूरी डिटेल है, फुल डिटेल है, तो आप उसको ईजिली फिल कर सकते हैं और अपनी रिटर्न फाइल कर सकते हैं। फिर भी आपको अगर कहीं कोई दिक्कत आ रही है या कहीं कंट्रीब्यूशन में आपको कहीं दिक्कत है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और ये हो सकता है कि आने वाले टाइम में इसके ये जो आपका कंट्रीब्यूशन है हो सकता है कि कम या ज़्यादा हो सको, तो आप एग्जिस्ट जो भी आपका आप साइट में जाके आप उस समय के लेटेस्ट जो भी आपकी कंट्रीब्यूशन है आप उसको चेक जरूर कीजिएगा और उस हिसाब से आप एम्प्लॉयज़ का डिडक्शन कीजिए। ठीक है, इसके भी नॉन कंप्लाइंस के में इसमें भी आपको दिक्कत आती है, इसमें भी आपको नोट, नोटिस इशू हो सकता है। तो आप सब, आप सब भी अपनी डेट्स का ध्यान रखिए और उस हिसाब से आप अपने कंप्लाइंस कंप्लीट कीजिए और labour welfare fund के बेनिफिट्स के बारे में भी अपने एम्प्लॉयज़ को बताइए ताकि वो उसका बेनिफिट उठा सकें। ओके, थैंक यू। और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मैं ये छोटी सी वीडियो थी क्योंकि मेरे से पूछा गया था कि labour welfare fund क्या होता है, तो भी इसीलिए मैं आपके लिए ये छोटी सी वीडियो लेके आया हूँ। और इसमें अगर आपको कहीं दिक्कत आती है तो आप मुझे मैसेज कीजिएगा, तो मैं आपको रिफर करूँगा। Okay, thank you.